आज हम आपको इंडियन स्टाइल में टस्कन चिकन बनावा सिखा रहे हुए तो आज हम आपको टस्कन चिकन बनाने के लिए इंड्रीडियन्स बताते हैं इसमें हम लेंगे अबाव 100 ग्राम्स ऑफ चिकन वन एक यह हम ले रहे हैं मलाई हम यह तो प्यूरी का इस्तमाल करेंगे पर मैंने घर में ही जो है वो टमाचो को रेट के उसकी प्यूरी बनाए हुई है हम लेंगे गालिक रेता हुआ हमें चीज रेत के रखी हुई है यह हमारे पास मैदा फ्रेश ट्राट्रोस को चॉप करके रखा है यह हमारे फ्रेश अनियन्स हैं और हम सीजनिंग के लिए काले मिर्च हैं और इगैनो हैं हमारे पास चिली फ्लेक्स हैं हलका से चिकन स्टॉक बनाने के लिए हम कढ़ाई चुढ़ा देंगे और उसमें हम जो है वो पानी डाल देंगे तोधे पानी डालेंगे है जोकर उसके हमारोन छिकन है उसमें पीप दाल देंगे हमारा चिकन पर एके पोड़ेंगे यहां पर एकपलड़ा हे डाल लित दम गज़ा हह गीड़ करने मिला देंगे जब तक हमारा चिकन स्टॉप बन रहा है, हम इसमें बीट करने के बार, इसमें about one and a half spoons of हम इसमें डालेंगे मैदा, और इसको अच्छे से इसमें हम मिला लेंगे अब हम इसमें seasonings डालेंगे, थोड़ा से इसमें हम black pepper डालेंगे, थोड़ा इसमें हम cherry flakes डालेंगे, थोड़ा इसमें हम hollygannu डालेंगे, स्लाइट से इसमें हम जो मैंने रेट की गैसम रखा हुआ थोड़ा लेंगे, और हलका से हम इसमें cheese बहुत नाके परामदा लेंगे, तब तक हमारा इसमें ये boil हो रहा है, इसका फ्रॉट बननेगे, तो इसमें हम धेके से चिला नहींगे, जिसे के हमारा चिकन स्टॉप त अच्छे से मिला रिका है, हमारा सब कुछ इसमें मिल जाए, और इसमें हम चिकन के पीसे डादेंगे, जो हमारा बॉल चिकन स्टॉप था, वो मैंने एक बोल में लग दिया है, और हमने यहाँ पर जो हमारे पास ड्रेसिंग्स थी, वो मैंने त्यार कर ले है, आवन में देख करने के पहले, इसको अच्छे से जीरे-जीरे पलटके तो प्राई कर लेंगे, तेल हमारा गरम है, वैसी गरम तेल में हम लोग इसको दोनों साइज इसके, आलके से, यह अब हम इसको आवन में कुख होने के लिए रखतेंगे, आवन को यूज करेंगे, उसको हम जिलादेंगे, अब उसमें हम बटर या ओल, देशी घी किसी भी चीज का इस्तमाल कर सकते हैं, हम इसके अबब 3-3.5 स्पून को देशी घी लिलेंगे, इसमें हम फोरा सा देशन डादेंगे, इसमें हम अनियल्स दालेंगे, जो हमने काटके रखते हुए हैं, और उसको हम जिली याज के लिले देगे, इसमें हम घर की बनाए हुई प्यूरी और जो हमारे पास टेमाटोस है, उसको डाल के फ्राइ करेंगे, हम इसमें चिकन प्रोथ डालके इसको हम पखने जाए जाए इसको हम धीरे-धीरे ये गलने देखे हमारे चिकन प्रोथ में अनियन्स और टोमाटोस जिसमें प्यूरी भी पढ़ित है अराम से पक रहे हैं थोड़ा पक जाता है करीग 5-10 मिनित तक तो इसमें शीजनिंस डाल देगे, इसमें हम पेपर डाल देगे इसमें हम ठली प्रेट्स डाल देगे इसमें हम औरिगेनो डाल देगे इसमें हम सॉल्ट की टेस्ट आल रहेंगे इसके बाद हम इसको फुरा सब और चलाते रहेंगे इसमें हम घर की फ्रेश घ्रीम डाल रहेंगे इसमें हम फुर्ण की डाल देगे एप्रेम बूल में भी थोरा सब पारी डाल के इसमें हम बाद प्रेश तरह को खूने देगे इसको हमें मैक्रोवेव से निकाला यह हमार अच्छी से पग गिया है यह वेड़ी कुक होके हैं अंदर से बिल्टिशनेस नहीं है फ़कम होके हैं अब में मिच को एकिक करके अपनी ग्रेवी में डामने के बाद इसको कुक करनेंगे यह हमारा कस्कन चिकन तयार है इसको भी ग्रेवी में हम चार मिनट तक कुक करेंगे क्योंकि हम लोग इंडियन में बहुत जादा कुक रेजपीस चाहते हैं इस बीच में हम इसमें थोड़ा सा चीज डालेंगे और कटी हुई धनिया कोपर से स्प्रिंगे कर लेंगे इसमें हम चाहें तो डिफर्ट डिफर्ट वेजिटिबल्स का भी इस्तुमाद कर सकते हैं इसके में इससे की और हेली बन जाए अब भी हम थोड़ें इसके कोख कुणे के लिए छोड़ देंगे तस्कन चिकन इससे कि इसकी ग्रेवी में यह मसाला अच्छे से इसका पवज जाए गरेब 4 मिंटे इसको 4-5 किए इसी में झी कोख कुणे देंगे विए हमारा तस्कन चिकन तैयार है आशा है आपको हमारे कसकन चिकिन की रस्पी अच्छी लग्य होगी अगर आप इसको करने बिनाते हैं तो प्लीज अपने कमेंस एंड एक्स्पीरियेंसे शेयर करना दाम होगे ऐसे ही खाना खजाला में हम आपने सब पर आपर मिलते रहेंगे आप हमारे चानल को लाइक सब् वेगेडीज एक्स्पी उलकी एक्स में होगे प्रॉण कामारे कि दूटरा करें वेजीचे उनुदाती लोगेड़ जावेड़ोंगे वेश्चंती को प्ली है एक्सांटी जू करेंगे प्नुदा सब्सक्रावेशें सुलेदियर को थाली है आपकार फ्लीज एक्सावेशे